फाइनली गाइस ओमाइगोड यानि कि omg2 का टीजर आ चुक है और टीजर हमने देखा तो बहुत अच्छा लगा कुछ कई दिनों के बाद यानि कि हमारे जो गोड़ से हमारे बगवान के ऊपर कुछ नया देखने को मिलेगा आपको भी बहुत अच्छा लगा होगा यह स्टोरी है यानि कि omg2 की जो स्टोरी है उसमें टीजर में से बहुत कुछ थियरी निकल के आ रही है तो उसके बाद मैं इसकी स्टोरी है ओ थोड़ी सी अपनी थियरी से जो मैंने दिखाया आपको भी सही लगेगी 99.99% आपको यह स्टोरी सही लगेगी और आप भी कॉमेंट में बोलो कि आप आये सही तो उसके बाद मैं ओ बताऊंगा ठीक है तो सबसे पहले चलो अपना हम लिव्यू स्टार्ट करते है तो भाई टीजर के स्टार्टिंग में ही हमारे जो omg part 1 वाले जो परेश रावल थ करता है वह जो डायलोग और दमागेदार कई दिनों के बाद अच्छा परेश रावल का जो डायलोग है यारो सुनने को मिला हमको तो ओभी एक शांदार चीज हो गए इस टीजर में और बाद में जो उसका जो म्यूजिक है जो BGM वगरा बोलके ओ जो म्यूजिक है वह भी बहुत अच्छा है और उसका जो बास वगरा म्यूजिक का हम कान में एरफोन डालके सुनते तो उसका भी बहुत मजा आते हैं माना कि कुछ-कुछ शोट में उसकी कलर ग्रेडिंग में मेरे को लगा कि इसमें ऐसा करना चाहिए उसमें पर कोई बात नहीं सा हमको कंटेंट चाहिए कई दिनों से हमने अच्छा कंटेंट नहीं देखा दा और हमारे भगवान उपर अभी भी आधी पूरूश गई है पर कुछ-कुछ को मजा आया कुछ-कुछ को नहीं है आपने चलो कोई कोई बात नहीं हमको हमारे को कंटेंट चाहिए ठीक है वीडियो वीडियो क कोलेट वगेरेने कंटेंट चेंट तो चलो जीविए को इधर हम खतम करते और मैं अब बताता हूँ उसकी स्टोरी ठीक है तो सबसे पहले आपने गाइस देखा होगा कि परेश रावल का जो डायलोग स्टाइटिक में उसमें बोलता है कि कांजी यानि कि कांजी भाई वो क पंकच त्रिपाठी है वो आस्तिक है उसमें परेश रावल नास्तिक था फिर भी भगवान एल्प के लिए आये और इसमें जो पंकच त्रिपाठी है वो आस्तिक है उसकी भी एल्प करने के लिए आने वाले वो तो पक्का है और आपने देखा होगे कि एक बच्चा है वो रेल ट्रेक पे खड़ा होके सुसाइड करने जार ट्रेन आके उसको कुचड के चले जाती तो उसमें एसी थियरी निकल के मेरे मन में आये कि जो पंकच त्रिपाटी है उसके बेटे को मान लो कि गुंडों ने कुछ तौचर किया होगा और वो ट्रेन की पट्री पे जाके सामने सुसाइड कर लेता है तो एक थेरी हो भी हो गई और उसके लिए जो पंकच त्रिपाटी हो बगवान को मानते हो राशा रखते होगे कि बगवान मेरे बच्चे को बच्चा नहीं है अब और दूसरी बात हो गई पर वह अपने बेटे के न्याई के लिए कोट में अक्षे कुमार यानी कि OMG ONE में जैसे पुट्र के अंट्री पे आया था अक्षे कुमार भगवानों के तो चलो उसे अेस में तो कुछ एंट्रि बगवाने दिख़ाय नहीं आगे बत दिखाय तो भी कुछ पता नहीं पर उस तरह से अक्षे ने इस बार डीजर में देखा बंकत्रिफाटी पुजा कर रहे हैं उसके पीछे से नान करके जो पानी का कुण्ड कोंड होटा है उसमें से सनान करके निकल रहे हैं ठीक तो कुछ एसा भी खोड़ हाए मेरे को सब्सक्राइब हो रहे हैं ओके तो आप भी कमेंच करके बताना क यह जो theory है वो आपको कैसी लगी और जो मेरा मन का वीचार है वह यह ती यानि कुछ आगे होने मेरे को कॉमेंट्स करके बता देना और लैक शेर तो आप करते वीडियो पसंद आया हो अब मिलेंगे डूसरे वीडियो में जाएंग